पौराणिक कथा के अनुसार जब देवी सती ने अपने पिता दक्ष के हवन कुंड में कूदकर आत्मदाह कर लिया था तो महादेव बहुत दुखी हुए थे और सती के वियोग में ध्यान में बैठ गए थे। उस समय तारकासुर ने ब्रह्मा जी से तपस्या की और उन्हें प्रसन्न का वरदान मांगा कि उसकी मृत्यु सिर्फ शिव के पुत्र के हाथों से ही हो जाना था कि शिव सती के वियोग में ध्यान में चले गए और न तो उनका ध्यान भंग करना संभव है और न कि शिव का आसानी से दूसरा विवाह हो सकता। ब्रह्मा जी ने उन्हें वरदान दिया। इस वरदान को पाकर वह बहुत ताकतवर हो गया, कोई चाह कर भी उसे मार नहीं सकता था। ऐसे में उसने देवताओं को भी परेशान करना शुरू कर दिया। इससे दुखी होकर सभी देवता भगवान विष्णु के पास पहुंचे, लेकिन वे भी तारकासुर को मारने में असमर्थ थे क्योंकि तारकासुर को ब्रह्मा जी से वरदान प्राप्त था। ऐसे में उन्होंने देवताओं को सुझाव दिया कि महादेव का तप किसी भी तरह भंग करवाए और इसके लिए कामदेव की मदद ले। तब कामदेव ने शिव जी का तप भंग करने के लिए बसंत ऋतु को उत्पन्न किया। इस ऋतु में ठंडी और सुहावनी हवाएं चलती है, पेड़ों में नए पत्ते आना शुरू हो जाते हैं, सरसों के खेत में पीले फूल दिखने लगते हैं, आम के पेड़ों पर बौड़ आ जाते हैं। बसंत ऋतु के मौसम में कामदेव ने शिव जी पर कामवानों की वर्षा की। इससे शिव जी का ध्यान टूट गया और उन्हें क्रोध आ गया। क्रोध में उनका तीसरा नेत्र खुल गया, जिससे कामदेव भस्म हो गए। कुछ समय बाद जब महादेव का क्रोध शांत हुआ तब देवताओं ने उन्हें बताया कि कामदेव को ऐसा क्यों करना पड़ा। इसके बाद कामदेव की पत्नी रति ने महादेव से निवेदन किया कि किसी तरह वे कामदेव को जीवित करें। तब शिव जी ने रति को वरदान दिया कि द्वापर युग में कामदेव श्री कृष्ण के पुत्र प्रद्युम्न के रूप में जन्म लेंगे। इससे कुछ समय बाद पार्वती की तपस्या से शिव प्रसन्न हुए और उनका विवाह माता पार्वती के साथ हो गया। शिव जी और माता पार्वती के पुत्र के रूप में कार्तिकेय ने जन्म लिया और बाद में कार्तिकेय ने तारकासुर का वध करके देवताओं उसके आतंक से बचाया। तो ये थी एक छोटी सी कहानी बसंत ऋतु के। आपको कैसी लगी? अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। कथा सुनने के लिए आप सभी का धन्यवाद। जय माँ पार्वती।